Samajwadi party के साथ गठबंधन करने के बावजूद Congress को उम्मीदवार तो छोड़िए, polling agents तक के लाले पड़ गए हैं और जो उम्मीदवार चुनावी मैदान में उतरने की सोच रहे थे वे बीजेपी में शामिल हो रहे हैं। यूपी में Congress को ताजा झटका वाराणसी में लगा। वाराणसी से सांसद रहे Rajesh Mishra भाजपा में शामिल हो गए। दिल्ली में Ravishankar Prasad और अरुण सिंह के सामने Rajesh Mishra ने भाजपा ज्वाइन की। यूपी में Congress और सपा के बीच गठबंधन के ऐलान के बाद से ही वो नाराज चल रहे थे। अपनी नाराजगी को खुलकर व्यक्त भी किया था। पिछले लोकसभा चुनाव में Congress ने उन्हें देवरिया से मैदान में उतारा था। इस बार भी वो टिकट के दावेदार थे। कहा जा रहा है कि इस बार उन्होंने देवरिया के साथ ही भदोही से भी लड़ने की इच्छा जताई थी। माना जा रहा है कि भदोही से वे भाजपा के टिकट पर उतर सकते हैं। Rajesh Mishra 2004 से 2009 तक वाराणसी के सांसद रहे। उन्होंने तब के कद्दावर भाजपा नेता और लगातार कई बार से सांसद रहे शंकर प्रसाद जायसवाल को हराया था। दिल्ली में भाजपा ज्वाइन करने के बाद Rajesh Mishra ने कहा कि Congress में अपमानित किया जा रहा था। Rajesh Mishra ने कहा कि मेरी कोशिश होगी कि इस बार वाराणसी लोकसभा सीट पर विपक्ष की जो प्रत्याशी हो उसको polling agents नहीं मिलेगा। ये सौभाग्य की बात है कि मोदी जी वाराणसी के सांसद हैं। पूरी दुनिया में मोदी जी ने देश का नाम रोशन किया है। Congress अपने प्रदेश अध्यक्ष Ajay Rai को वाराणसी से मैदान में उतार सकती है। सपा और Congress के गठबंधन के बाद ही Rajesh Mishra ने पार्टी नेतृत्व के खिलाफ मोर्चा खोल दिया था। यहां तक कहा था कि यूपी में Congress ने सपा के सामने सरेंडर कर दिया। गठबंधन में Congress को जो सीटें मिली हैं वहां पार्टी के पास उम्मीदवार भी नहीं है। उन्होंने कहा कि न्याय यात्रा में जातियों पर संबोधित करना गलत है। Rahul Gandhi भारत जोड़ो न्याय यात्रा नहीं, भारत तोड़ो यात्रा कर रहे हैं। कई वरिष्ठ नेता पार्टी से नाराज हैं। उन्होंने दावा किया कि Congress का संगठन खत्म हो गया है, बूथ स्तर के कार्यकर्ता नहीं बचे हैं। पिछले 30 सालों में Congress की स्थिति काफी खराब हुई है। Bureau report, newsofindia.